आज की वीडियो में हम बात करेंगे डेंटल इंप्लांट के बारे में काफी समय से रिक्वेस्ट आजी थी कि डेंटल इंप्लांट के बारे में कुछ बताईए तो इस वीडियो हम देखेंगे कि डेंटल इंप्लांट होता क्या है किन-किन कंडिशन्स में ये treatment आप करवा सकते हैं इसके बाद ये treatment होता कैसा है इसमें कितना समय लगता है पूरा procedure होने में और cost कितना होता है इसका जो खर्च है लगभग कितना खर्च इस treatment में आ जाता है तो friends मैं हूँ Dr. Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry वीडियो को last time जरूर देखिया गा तो सबसे बहले समाझते हैं कि dental implant होता क्या है तो dental implant जनरली अगर हम समझे easy language में तो एक screw जैसा structure होता है एक device होती है जिसको आपकी bone में fix कर दिया जाता है bone में attach कर दिया जाता है और इसके उपर फिर आपको artificial tooth दे दिया जाता है ये एक permanent treatment है fix treatment ये होता है लेकिन ये normal screw नहीं होता है ये एक noble metal का बना होता है titanium metal का बना होता है जो कि आपकी body के लिए बिल्कुल भी harmful नहीं है बिल्कुल भी नुकसान दायक नहीं है इसे photo मैं आपको दिखाई रहा हूँ अब दूसरा photo आप देखे generally पूरे जो treatment है implant treatment है इसके तीन पार्ट होते है पहला dental implant जो कि आपकी bone में लगाया जाता है fix किया जाता है उसके बाद आता है abutment जो कि dental implant के उपर लगाया जाता है और abutment के उपर लगाया जाता है artificial tooth जो हमको tooth replace करना है जो देना है वो इसके उपर लगाया जाता है तो चलिए अब समझते हैं कि किन-किन conditions में ये treatment आप करा सकते हैं उसके पहले अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो चैनल को subscribe जरू करें और bell icon को click करें ताकि notifications आपको मिलती रहें तो चलिए समझते हैं आप किन-किन condition में आप करा सकते हैं तो सबसे पहले ये photo देखिए अगर एक दात आपका मिसींगे चाहे वो सामने कहो या पीछे कहो एक दात आपका मिसींगे और आप चाहते हैं कि implant उसमें कराया जाए तो बिलकुल उस पर implant आप करा सकते हैं इस condition में दूसरा अगर एक से ज़्यदा दात आपके नहीं है मानली जे दो या तीन दात आपके नहीं है या ज़्यदा दात आपके नहीं है और आप चाहते हैं कि implant treatment कराया जाए implant से fix दाट लगवाए जाए तो भी आप करवा सकते हैं photo में आप देखिए ऐसा एक bridge बन जाता है जैसे मान लीजे तीन दाट आपके नहीं है तो दो implant आपके लगा कर उनका support लेकर तीन दाट का bridge आपका बना दिये जाता है ऐसे ही अगर ज़्यादा दाट नहीं है तो भी implant के support से आपको fixed दाट बनवा दिये जाते है इसके बाद अगर आपके मुह में एक भी दाट नहीं है एडिंचिलर साप है और आप चाहते हैं कि कोई fixed treatment हो क्योंकि जो denture बनाये जाता है वो निकालने रखने वाला होता है रिमूवेबल होता है उसको आपको निकाल के साफ करना होता है लेकिन आगर आप चाहते हैं कि fixed हो आपके मुह में एक भी दाट नहीं है तो आप implant से denture बनवा सकते हैं implant supported denture आप बनवा सकते हैं इसके लिए implants जादा लगाने होते हैं जितने भी implant की जरुत होगी जैसे आप photo में देखिए ऐसे place कर दिये जाता है उपर भी और नीचे भी इसके बाद इसमें आपको denture लगा दिया जाता है तो यह fixed denture होता है तो इन conditions में आपको treatment करवा सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं कि आप चाहते हैं कि dental implant treatment हो जाए तो हो ही जाएगा सबसे पहले आपका diagnosis किया जाता है bone thickness चेक की जाती है उसके according अगर bone thickness अच्छी है करने लाहिक है तो आपको यह treatment दिया जाता है तो चलिए अब समझते हैं कि इसको कैसे किया जाता है और कितना समय इसके लिए लगता है तो जैसा मैंने आपको बताया कि इसके तीन पार्ट होते हैं dental implant, abutment और फिर artificial tooth तो सबसे पहले जो dental implant होता है इसको आपकी bone में एक चोटी surgical procedure करके bone में place कर दिया जाता है diagnosis करने के बाद CBCT की जरुवत होती है cone beam, computed tomography की जरुवत होती है diagnosis करने के लिए bone thickness देखने के लिए वो आपके doctor करते है इसके बाद implant को आपकी bone में place कर दिया जाता है एक surgical procedure से लगा दिया जाता है और suture कर दिया जाता है टाके लगा दिया जाते है फिर इसको छोड़ दिया जाता है उसमें bone attach हो जाती है आपके दाथ से वो fix हो जाता है जो implant है अच्छी तरीके से fix हो जाता है जब ये fix हो जाता है 2-3 महीने के बाद तब इसके उपर abatment लगाया जाता है जैसा मैंने आपको abatment के बारे में बताया तो इसके उपर abatment लगाया जाता है implant के उपर abattment होता है support के लिए जो हम tooth के place करेंगे उसके support के लिए और abattment लगाने के बाद आपका measurement लिया जाता है नाप लिया जाता है और जो भी tooth आप select करते हैं उस tooth को बनवा कर place कर दे जाता है ये पूरा complete treatment होता है तीन से चार मेहने इस treatment को होते होते लग जाता है लेकिन ये fixed treatment है permanent treatment है तो अब बात कर लेते हैं इसमें cost कितना आता है इसका खर्च कितना होता है एक implant के हम बात करेंगे यसे कि ये सबसे advanced treatment है permanent treatment है इसमें जो diagnosis अच्छा चाहिए होता है time ज़्यादा लगता है इसके बाद जो implant आप में डालना है वो भी बहुत अच्छी quality का होना चाहिए तो इसका खर्च थोड़ा ज़्यादा होता है तो एक implant का खर्च होता है 15-16,000 रुपे 15-16,000 रुपे से ये start होता है फिर clinic के according आपके area के according और जो implant का material है उसके according ये change भी हो सकता है और ये काफी costly भी जाता है 30-40,000, 50,000 तक का एक implant भी place किया जाता है और ये एक पूरे implant का खर्च है इसके बाद जो prosthesis लगाया जाता है जो artificial tooth लगाया जाता है वो जो भी आप select करते हैं उसके according उसके costing अलग होती है तो कुछ doctors आपको implant और tooth दोनों का खर्च बता देते हैं सारा खर्च बता देते हैं complete होते तक जो भी होगा और कुछ doctors आपको स्रीव implant का खर्च बता है generally implant के ही बारे में बात की जाती है क्योंकि जो tooth है तो आपको फिर last में select करना होता है तो इसको आप पूरा अच्छे से समझ लें और कराने से पहले आप पूरा अच्छे से बात कर लें कि क्या आपकी costing होगी क्या आपका treatment होगा कितना वो आपको life देगा उसके बाद आप ये treatment करा सकते हैं ये काफी अच्छा advanced और permanent treatment है तो इस वीडियो में इतना ही hopefully वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर ये आपके लिए helpful रही हो तो इस वीडियो को like जरूर करें शेर करें अपने friends के साथ, family के साथ ताकि उनको भी implant treatment की जानकारी हो और comment section में आकर बताएं कि किन topics पर आप और अधिक वीडियो देखना चाहते हैं जाने से पहले subscribe करना न भूब ले जल्दी मिलते हैं next वीडियो में Thank you friends